हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आपके चैनल Shrishti Kitchen में। फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे मूंग की दाल। तो उसके लिए हमें क्या क्या इंग्रेडिएंट चाहिए उसको देख लेते हैं। तो एक कटोरी मूंग की दाल, नमक, दो खटाई, हल्दी। तो सबसे पहले हम मूंग की दाल को धुल लेंगे। इसको हम दो से तीन पानी में अच्छे से धुलेंगे। मूंग की दाल को मैंने अच्छे से धुल लिया है। अब इसमें हम उसी कटोरी से पानी डालेंगे जिस कटोरी से मैंने मूंग की दाल ली है। तो एक कटोरी मूंग की दाल में हम पाँच कटोरी पानी डालेंगे। अगर आप इतना डालती हैं तो आपकी बहुत परफेक्ट दाल बनेगी, ना ज़्यादा गाढ़ी और ना ज़्यादा पतली। तो पाँच कटोरी पानी डालने के बाद हम इसमें नमक, हल्दी, खटाई डालेंगे। तो ये चार कटोरी हो चुकी है। एक कटोरी हम इसमें और डालेंगे, क्योंकि फ्रेंड्स अगर हमें क्वांटिटी पता रहती है तभी हमारी डिश परफेक्ट बनती है। अब इसमें हल्दी डालेंगे और दो खटाई। नमक आप अपने स्वाद के अनुसार डालें। और इसके बाद हम इसको बंद करके गैस पे रख देंगे। दो से तीन सीटी आ जाए तो मूंग की दाल बहुत परफेक्ट हमारी पक जाएगी। इसको हम गैस पे रख देते हैं। तो दाल हमारी बहुत अच्छे से पक गई है, हम आपको दिखा देते हैं। और दाल हमारी ना ज़्यादा गाढ़ी है और ना ज़्यादा पतली है। अब इसको हम फ्राई करेंगे। फ्राई करने के लिए मैंने कढ़ाई रख दिया है। कढ़ाई में सबसे पहले हम दो से तीन चम्मच घी डालेंगे और घी अच्छे से मेल्ट हो जाए उसके बाद इसमें हम जीरा डालेंगे। आप इसको रिफाइंड तेल से भी फ्राई कर सकते हैं। तो घी अच्छे से मेल्ट हो गया है और अच्छे से गर्म भी हो गया है। तो इसमें हम जीरा डाल देंगे। जीरा अच्छे से हमारा पक जाए तो इसमें हम करी का पत्ता डालेंगे। फ्रेंड्स, अगर आप मेरे वीडियो देख रहे हैं तो प्लीज़ लाइक सब्सक्राइब करना ना भूलें। बेल आइकन को प्रेस कर दें जिससे मैं कोई वीडियो अपलोड करूंगी सबसे पहले नोटिफिकेशन आपके पास पहुंचेगा। और जिन फ्रेंड्स ने सब्सक्राइब किया है उनका बहुत बहुत शुक्रिया। तो करी का पत्ता डालेंगे और इसको भी अच्छे से हम फ्राई कर लेंगे। तो तड़का हमारा अच्छे से फ्राई हो गया है। अब इसी में हम दाल मिक्स कर देंगे। तो बहुत कम इंग्रेडिएंट में बहुत टेस्टी हमारी मूंग की दाल बनी हुई है। आप इसको ट्राई कर सकते हैं, आपको बहुत पसंद आएगा। तो इसको हम एक बाउल में सर्व करेंगे। इसके बाद इसमें एक स्पून हम देसी घी डालेंगे। तो आप इसको बनाइए, अगर आपको पसंद आए तो प्लीज़ लाइक सब्सक्राइब करना ना भूलें। दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करें और कमेंट करके बताएं आपको मूंग की दाल की रेसिपी कैसी लगी।